बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम क्रिएटर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। सो आज हमेशा की तरह मैं आप लोगों के लिए आज भी बहुत मज़े की रेसिपी लेके आई हूँ, जिसका नाम है cheesy chicken tikka disk. सो चले सबसे पहले तो हम बनाना स्टार्ट करते हैं और इंग्रेडिएंट्स बताती हूँ क्या क्या इसमें जाएंगे। इसमें जाएंगे शिमला मिर्च एक ली थी मैंने, हम उसको बारीक बारीक कट कर लेना है। टमाटर लिया, वो भी एक ही लिया था, उसको भी बारीक बारीक कट कर लेना है। और यहाँ पे मैंने लिया प्याज बड़े साइज़ का, वो भी एक, और उसको भी बारीक बारीक कट कर लेना है। एक लेना है हमने लेमन, और यहाँ मैंने दही ली है दो से तीन चम्मच, और यहाँ पे आधा कप मैंने ले लिया है बॉयल्ड चिकन और दही दो से तीन चम्मच। और यहाँ पे आधा आधा चम्मच लाल मिर्च, नमक अपने हिसाब से डाल लीजिएगा। और हाफ़ टी स्पून मैंने हल्दी दी है, टी स्पून, ठीक है। आधा चम्मच यहाँ पे चाट मसाला और लहसुन अदरक का पेस्ट भी मैंने आधा चम्मच ही लिया है। सो यहाँ पे है धनिया आधा चम्मच, मतलब टी स्पून, आधा टी स्पून ज़ीरा और आधा चम्मच मैंने ली थी कसूरी मेथी। और ये आधा कप है बॉइल्ड आलू, उबले हुए आलू। अब इन सब चीज़ों को हमने मिक्स कर देना है और ये सारी वेजिटेबल्स को हमने मैरिनेट करके रख देना है कोई दस पंद्रह मिनट के लिए। उस उसके बाद हम क्या करना है मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। और जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो जाके जल्दी से सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को प्रेस कर दे, ताकि आप लोगों को इसी तरह की मज़े मज़े की और ब्यूटीफुल सी और टेस्टी रेसिपीज़ मिलती रहें। ओके, अगर आप मेरी तरह कुकिंग का बहुत ज़्यादा शौक़ रखते हैं तो, नहीं भी रखते तो कर देना। और स्पाइसी वगैरह आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, ज़्यादा कम, ठीक है। तो ये जाएगा लहसुन अदरक का पेस्ट और चाट मसाला। अगर आप चाट मसाला नहीं डालना चाहते तो टिक्का मसाला डाल लीजिए, कोई not problem, ठीक है। तो ये बाकी सब कुछ जाएगा, सब कुछ जाएगा जो जो मैंने आप लोगों को बता दिया, ठीक है। और मेरे चैनल पे बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस है, मैंने कहा आपको बता दूं ताकि आप लोगों का फ़ायदा हो जाए और आप लोग जाके मेरा चैनल को ज़रूर विज़िट कीजिएगा, क्या पता आपको पसंद आ जाए। पसंद आने वाली की आने वाली बात तो है ही नहीं। मेरा माशाल्लाह से बहुत अच्छा चैनल है, बहुत अच्छी रेसिपी शेयर करती हूँ, बिल्कुल ठीक, एकदम ठीक। तो फिर आप जाके ज़रूर विज़िट करिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जाएगी थोड़ी सी वाइट पेपर, वाइट पेपर जाएगा। अगर आप डालना चाहते तो डाल लें, नहीं डालना चाहते तो ना डालें। हाफ टी स्पून से भी थोड़ा कम ही डाला मैंने, ठीक है। ऑप्शनल है आपके लिए। और लेमन जूस जाएगा इसमें, थोड़ा खट्टा खीटा करने के लिए। अब इसको हमने अच्छे से मिक्स कर देना है और फिर इसको पंद्रह दस पंद्रह मिनट के लिए हम छोड़ देंगे। मैरिनेट हो जाएगा अच्छे से, मतलब अच्छे से, मतलब समझ गए हैं ना। पहले अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। इसको अब रख देंगे साइड पे। उस दस पंद्रह मिनट में हमने क्या करना है मैं आपको बता दूँ। यहाँ पे ले लेने हमने ब्रेड, वाइट ब्रेड ले, ब्राउन ब्रेड ले, नोट प्रॉब्लम, जो मर्ज़ी ले लो। तो उसके बाद हमने कोई कटोरी वगैरह ऐसी लेनी है जिसे सर्कल शेप में इसको काट लेना है, क्योंकि हम डिस्क बना रहे हैं ना, डिस्क तो फिर वो सर्कल होती है। तो इस तरह से उसको सर्कल का कट कर लेना है। आपके पास कटर है, कटर से कर लें, जिस जो भी है वो कर लें। और ये बाकी जो साइड से उसको ज़ाया ना करना। अच्छा, इसके हम ब्रेड क्रम्स बना लेंगे, इतनी फजूल खर्ची नहीं करते, ज़ाया नहीं करना चाहिए चीज़ों को। उसके बाद उससे और छोटा लेना है जो हमने उसको उसके दरमियान से फिर कट कर लेना है, ठीक है। ये देखिए इस तरह से एक रिंग बना लेना है हमने। और ये जो छोटे हैं ना इनको भी मत फेंकना, इसके ऊपर भी स्टफिंग कर लेनी है हमने और उसके बाद खा लेना, ठीक है। और इस तरह से देखिए इस तरह से हम उसके बाद हम इसके अंदर जो हमारी वेजिटेबल्स है जो भी होगा वो इसके अंदर भर देंगे सॉस वगैरह लगा के। इस तरह से मैंने सारे कट कर लिए हैं। और वो जो अंदर छोटे थे ना उसका बेशक आप ब्रेड क्रम्स बना लें या फिर उसके ऊपर भी सॉस वगैरह लगा के जो हम बाकी वेजिटेबल्स लगा के आप उसको खा सकते हैं, ठीक है, आपकी मर्ज़ी है। सो देखिए अब दस पंद्रह मिनट हो गए हैं। तो अब मैं इसको जो हमारी मैरिनेट की वेजिटेबल्स चिकन जो भी था, सो इसको हमने हल्का सा कुक करना है, नहीं ज़्यादा करना है, बस हल्का सा, ठीक है। ये जो दही का मतलब थोड़ा सा है पानी या ठीक है वो भी खुश्क हो जाएगा। ऑयल, थोड़ा ऑयल डाल देना थोड़ा सा। मैंने ना मुझे लगा कि वीडियो बन रही है लेकिन वो वीडियो बनी नहीं उसकी, जब मैं ऑयल वगैरह डाल रही थी ये सारी चीज़ें। मैं कहा कोई बात नहीं, आप लोग समझ ही जाओगे, मैं बताऊंगी। तो सब जो आलू थे वो हमने लास्ट में डालने, पक जाने के बाद, चूल्हा बंद कर देने के बाद, ठीक है, क्योंकि वो पहले से उबले हुए हैं। तो अगर हम तभी डालेंगे और मिक्स वगैरह करते हुए इसका कुछ पेस्ट सा बन जाना <laughs> कुछ और ही बन जाएगा, अलग अलग नहीं होगा, इसलिए इसको बाद में डालना है, ठीक है। जब पक जाए बस वैसे एक बस मिक्स करना है। अब मैंने लिया है पिज़्ज़ा सॉस, सो वो हम सॉस लगाएंगे ब्रेड के ऊपर।
आपको जितनी सॉस पसंद है आप लगा सकते हैं। वैसे आप लोग एक बात बताऊं कि आप लोग कभी भी सॉस का वैसे मत टेस्ट करिएगा, जैसे कि केचप को टेस्ट कर लेते नहीं कोई, क्योंकि <laughs> अगर आप लोगों ने कर लिया तो हो सकता है कि आप उसके बाद कभी भी पिज़्ज़ा सॉस खाना ना चाहें, क्योंकि इसका टेस्ट ऐसे खाने में अच्छा नहीं होता। तो बस इस तरह से आपको जितनी पसंद है लगा दें। उसके बाद जो हमने रिंग था उसको रखेंगे इसके ऊपर। उसके बाद जो हमने ये वेजिट वेजिटेबल चिकन जो भी कुक किया हुआ है वो इसके अंदर अब हमने स्टफ़ कर देना है, भर देना है उसको। वो भी आप पे है कि आपने कितना अच्छा लगता है आपको। बस आप लोग देखते जाएंगे कैसी है। और हाँ, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे तो लाइक का बटन दबा दीजिए, कोई पैसे नहीं लगते, बिल्कुल फ्री है, आपको बता दो। और चीज़ चाहिए इसके ऊपर, वो भी आपकी पसंद पे कि आपको कितनी चीज़ पसंद है, ठीक है। और शेयर करिएगा ताकि दूसरे भी मज़े मज़े की रेसिपीज़ देख पाएँ और अच्छे से बना बना के खाएं मज़े की। सो ओरिगेनो जाएगा। वैसे इसका नहीं खुशबू बहुत मज़े की लगती है मुझे ओरिगेनो की, मतलब बहुत अच्छा टेस्ट लगता है, इससे मुझे ओरिगेनो पसंद है। देखें कुछ इस तरह से हो जाएगा। उसके बाद हमने इसको माइक्रोवेव ओवन में दो से तीन या तीन से चार मिनट जितने भी लगे कि चीज़ अच्छे से मेल्ट हो जाए, बस हमने माइक्रोवेव करना है। उसके बाद हमारे रेडी हैं। कितने मज़े की लग रही हैं, बहुत अच्छी लग रही हैं डिश, बहुत अच्छी लग रही है। Cheesy chicken tikka disk ready है हमारी, बहुत मज़े की लग रही है माशाल्लाह से, अल्हम्दुलिल्लाह से बहुत मज़े की बनी थी, बहुत अच्छा टेस्ट था इसका, टेस्ट पिज़्ज़े की जैसा था, आपको बताऊँ। अब मैं आप लोगों को कट करके दिखाती हूँ। वैसे आप लोगों के मुंह में पानी तो आ रहा है, मुझे पता चल गया क्योंकि ये है इतनी मज़े की और देखने में इतना मज़ा मज़ा मज़े की लग रही है कि दिल कर रहा है कि अभी खा जाए। अब स्टार्ट होता है हमारा हदीस टाइम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अबू मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सूरह बक़रा की आखिरी दो आयात को जो रात के वक्त पढ़ लेगा, ये दोनों रात भर इसकी हिफाजत के लिए काफ़ी होंगी। ये हदीस मुत्तफ़क़ अलैह है और मुस्लिम में भी है, बुखारी में भी है, तिरमिज़ी में है, बहुत सी बुक्स बुक्स हैं जिसमें है। तो मैं आप लोगों को लास्ट में ज़रूर बताती होती हूँ कि किस उसके नंबर्स कि कहाँ पे है और कौन सी बुक में है, तो आप चेक कर सकते हैं।
तो अगर आप लोगों को हमारी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मज़े की वीडियोस मिले। लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और हमारी वीडियो देखने के लिए thank you, जज़ाकल्लाह, अल्लाह निगहबान, अल्लाह हाफ़िज़।